वाहिगुर जी का खाल सा वाहिगुर जी की फते हां जी बिल्कुल ठीक पड़या तुसी थमनिल विच आज उसी ओ वीडियो लेके हाजिर होई हां जिस्ता तुसी सारे बेसबरीनल इंतजार कर रहे सी सिद्धा चलांगे जंगे मैदान विच ते वेखांगे पंगाणी दायुद शिरी गुरु गोबिन सिंग्जी दे जीवन दी पहली जंग दा इतहास पूरी डुगाई नाल के केस तरह गुरु पाश्चा दे सूर में ने हंकारी राजयां दी फोज नू सबक सखाया की ने खड़े पैर गुरु सहब नू तोखा दिता ते केड़े सूर में नू गुरु पाश्चा वलो जंग दा नायक कहोन दा मान प्राप्त होया जानांगे दोहंती रादियां जंगी नीतियां तो लेके जंगे मिदान दिप गॉलक स्थिती तक हर छोटे वड़े नुकता नगाव आरे जिदा के मैं पहले पाग विच्वे जिकर किता सी के जे तुसी पंगाणी दी जंग बारे पढ़ना होवे तब आवेसे एक लाइबरेरियें चांट मारो या फोन्त वाड़े हाथ विच है ओनलाइन सर्च करके देख लो इकका दुका सरोता नुछाटके से के तास्दे इस अती महत्त पुर्ण कटना बारे तो अनुकोई मैटर ही नी मिलदा सो एस वीडियो नुबनोली असी खोल तेरा को सरोता नुछाटके कड़ी मेंत नाल मैटर कठा करके तो आडेली वीडियो त्यार किता है जीदे विच डॉक्टर सुक्पीच सिंग जी उडोके दा लेक्चर ते पाई बीर सिंग जी दा लिखिया शिरिक कलगी तर चम्तकार बुक मुक्स रोतान सो एन्नी मेंत ली एक लाइक दा बनदा है ते वीडियो शुरू करने तो पहला जे तुसी इस चैनल ते नमें आयो यह वीडियो तो अनू किसे सज्जन ने वर्टसाइप ते शेयर किता है ता सक्सेस दरा चैनल नो सब्सक्राइब करके बैल एक उन प्रेस करके औल ते क्लिक कर देओ ता जो सिकेतास नल जोड़े एस तरहां दे शांदार वीडियो तो अड़े तक पहुंच दे रहे हैं इतहास दे जड़े टोपिक वारे वी तुसी सोच देओं कि तो अनू सब कुछ पता है पहला वीडियो उसे टोपिक दा ही देख्यो तो अनू सो नविया गला पता लगन गया सरदार करतार सेंग जी सराबा ते गदरी बाबें दे इतहास ते रिसर्च चाल रही है शेती ही ए वीडियो हाजर होंगे एस तो अलावात उसी हो और केड़े टोपिक दे वीडियो देखना चोने हो कमेंट बोक्स दे स्ट्राइब करके जरूर दसे हो साहिब एक माल दशमेश पिता शिरिगुर गोबि सिंग जी दी लाड़नी फोज जीदे विच मुख तो औरते दबियां कुछलियां जातां दे ओ लोग शामल सन जो जलालत दी जिन्द की जीन्दे जीन्दे ठक चुके सन साहिब एक माल शिरिगुर गोबि सिंग जी दा चमतकारी मन्या जावे के जंग तो पहला दो एन्ने वड़े चटके लगण दे बाद भी इना स्पाईय दे मन विच किसे तरान दवी कोई डर शंका जा कोई निराशा नहीं सी चटके की लगे सन शिरिगुर गोबि सिंग जीनू पहला दो इस जंग दे होंदा अंदेशा सी इस लिए फोज दी गिंटी विच बादा किता जा रहा सी गुरु सहब ने फोज विच पांसु पठान वी परती कीते सन ए पठान पहला औरंग जेब दी फोज विच सन ते किसे खता करके इननों नोकरी तो बेदखल कर दिता गया सी सो ओथो पहला इसी दोरे गए ते फिर पीर बुत्तु शादी स्पार्श लेके गुरु सहब कोल पहुंचे ते गुरु जे ने इननों तनकाहा ते परती कर लिया काफी समाए गुरु सहब दे नाल रहे ते समय सिर तनकाहा लेंदे रहे पर जो तो सिखान दे खेमे विच एक अबर पहुंची के बाईतर दे सारे राजे कठे होके हमला करन दी त्यारी विच्छन ते रादो राद सिखान दा साथ छटके पज गए ते जाके पहाडी राजे नाल एस शर्त ते राल गए के मोटियां तनकाहा दे नाल जंग जितन तो बाद एनननों लुट मार करन दी वी छूट दिती जाओगी पहाडी राजे ली विए सोता कोई माडा नी सी क्योंके ए पठान गुरु करदे हर पेज तो जाणू सन एस तो अलावा गुरु सैपकुल महंत किर पाल दास ते उनना दे पांजिक सो चेले सादू भी रहन दे सन उनना समया विच सादू भी कसरतां ते जो रजमाईश कर दे हुन दे सन पता नी क्यों शाइद लुट किसोड तो बचन ले एसे करके ही सादू डेर्यानों अखाडे केहा जान्दा सी जद इनना चेलेया नू पता लगया के राजया दी फोज ता पहला ही बड़ी पारी सी उत्तो सिक फोज दा सबतो तजर्बेकार दल पठान मी जाके राजया नल राल गे हन ते पिछे बस होन अनाडियां दी पीड़ी रह गी है तम हंति किरपाल दास नू चटके ए बाकी दे सारे सादू वी रात्तो रात फरार हो गए एक ता फोज दी गिंटी पहला ही दुश्मन नालो बहुत काट सी उत्तो एन मोके दे फोज दे सबतो तगडे दल दा जाके दुश्मन नाल राल जाना सच मुच वड़े वड़े सूर में दे होसले तोड़ देन वाली कटना सी पर शिर्गुर गोबिल सिंग जी दे संगता ही असर सी के आज गुरू की आफोज जां बिना किसे फिकर या डर डुक कर दे दुश्मन दे आहू लोल ली जंगे मेदान विश त्यार खडियां सन पर शिर्गुर गोबिल सिंग जी दा जांग लड़न ली पौंता सहब छटके पंगाणी जान दे पिछे की गारन सन कल्ये सेखी नी गैर सेखे तासकारां दी वी राय है के जे शिर्गुर गोबिल सिंग जी दे रोहानी पक्ष नू नजर अंदाज भी कर दिता जावे तामी उन्न दी गिंटी दुनिया दे चोटी दे जर्नेला विच किती जाओगी गुरु सहीब ने अपने जीवन काल विच चोदा जंगा लड़ियां हर जंग विच दुश्मन फोज दी गिनती कई गुणा जादा सी पर फेर भी सारियां जित्तियां इस दा सब तो वड़ा कारण सी शिर्गुर गोबिल सिंग जी ने हर जंग लई जंगे बिदान दी चोण आप किती सी गुरु जी ने पाउंटा सैब तो छे मिल दूर जाके पंगाणी नू एसली चुणियां क्योंकि ए था मोर्चा बंदी दे इसाबनल बहुत वड़िया सी जंग विच हमेशा दो लैना विच मोर्चा बंदी किती जान दी सी के जे फस्ट डिफेंस लैन नकारा भी हो जावे ताम इस सैकेंड डिफेंस लैन दुश्मन फोज नू अगे वदन तो रोग सके ते जे तो अनू कदी पंगाणी जान दा मोका मिले तो थे विक्यों के जमना नदी दे नाल नाल एक लंबा खुला मदान है मेदान दे नाल नाल उच्चियां पहाडियां हन जिते पहली डिफेंस लैन सेट किती गई सी पहाडियां तो बाद छोटे गोल पत्राँ वाला एक होर समतल मदान सी ते इस तो बाद फेर उच्चियां पहाडियां सन जिते दूसरी डिफेंस लेंज सेट कीती गई सी यनिके दोहा मोर्चे विच सिखा नो उचाई ते होन दा फैदा मिलना सी एस तो लावा एते यमना दे रूप पिच पानी दा स्रोत ते जखमिया नो रखली राक मी थावी सी जगे में दान दे लागे ए दोहें होने वी बहुत जरूरी हुन दे हन एस सारी बगॉलक स्थिती बारे बस किताबा विच लिख्या ही होया है जे किसे स्रोत विच एस मदान दा नक्षा मिलदा तमेत वाडिनाल जरूर शेयर करता पंजाब वल तोरन तो पहला शिर्गुर गोमि सिंग जी ने बाबा बंदा सिंग बहादर नो वी एही जंगी सिख्या दिती सी एसे करके बाबा बंदा सिंग बहादर ने सरहां दे शेयर ते हमला करन दी था दुश्मना नो चपट चिडी दे मदान विच ओनली मजबूर किता सि दोवाँ पक्खान दे सूर में एक दूसरे दे आहूल ओनली बिल्कुल तियार खड़े सन किसे भी वेले जंग शुरू होन वाली सी पर उसे समय मदान विच दूर एक पस्यों तूरदा गुबार उडदा दिखाई दिता कोड़ें दे पैड़ां दी दगड़ दगड़ दी अवाज कनना विच पई ते खुज मिंटा बाद ही कोड़सवार योद्यां दे एक जथा होते खड़ा सी एस दल दे मुकी सन पीर बुद्दु शाजी जदों पीर जी नू एक खबर मिली के उनना दी सफारशनल परती किते के पठान मोके ते तोखा दे गए हम ता उनना ने आप गुरु सहब दी सेवा विच ओन दा निश्चे किता पीर जी दे नाल उनना दे पिता जी सैद गलाहू दिन उनना दे चारे पुतर सैद अश्रफ शाज, सैद मुहमद खिजर, सैद मुहमद आलम ते सैद मुहमद शाज ते नाल ही चार सो मुर्शद वी सन, शिरगुर गोविल सिंग जी पीर जी दे एस समर्पन तो बहुत परसन होए ते अपनी पुआ जी दे बेटे संगोशा नू पीर जी उनानू सारी जंगी निती समझा के जंग विच चामिल करन ली के हा ते कुछ पलां बाद ही तोप दे तमाके दी वाजनाल जंग शुरू हो गई मैंनू पता है के तुसी जंग शुरू होंदा ही इंतिजार कर रहे हो पर मैं बड़ी मेंतिनाल आज दे वीडियो ली मैटर कठा किता है सो एक लास्ट फैक्ट होर शेयर कर देना है ए तोप कुरू सहीब जीनू पेटा किती गई पहली तोप सी जिसनू बनार्स दे सेक पाई रामा जी ने द्रक्त दे तने तो बनाया सी क्योंकि पहाडी राजयन ये फोजन ता पीमचंद दे पुतर दे व्यात आईया सन ते ओ तो सिदे ही जांग लड़ना आ गए ते जे पीमचंद कोल कुछ तोपा हून गया भी ता द्रया पार करके तोपा लेड़ियां बढ़ियां ओखियां सन एस लिए पहाडी राजयन दी फोज जिननी मर्जी वड़ी सी उनना कोल तोप एक भी नहीं सी ते सिखी दे सूला मताबक जंग हमेशा बराबर दे नाल ही लड़ी जांदी है एस लिए सिखा ने एस तोप दी वरतो सिर्फ जंग शुरू कर ले इशारे वजों ही किती सी ना के दुश्मन नो नुगसान पन चौन ले तोप दा तमाक का हुंदे ही पहाडी फोज दे कोडसवार ने कोड़ियान वड़ियां लाईयां ते तेजी नाल सिख मोर्चेंवल वड़ना शुरू कर देता नाल दी नाल ओ सिख फोज जंवल तबर तोड तीरां दा मीम रा रहे सं एद्रो सिख फोज दे तीरंदा जा नेवी जवाबी हमला कीता सिख नू मोर्चा बंदी मिदान नाल उचाईते होन दा पूरा फैदा मिल रहा सी तीरां दे पहले हले विच चाली कसक्षे ही धोए पर सिख ने चार सो दे करीब पहाड़ी स्पाईया नू गड़ी चड़ा देता इसे तरही पहाड़ी विच एक नीवी थाते सो दे करीब सिख तीरंदा ज लुक के बठे सन जदों तीरंदे पहले हले तो बच दी पिचोंदी पहाड़ी फोज उनना दी सीध विच आई ता उनना तीरंद ऐसा मीव रहा के टाईसो दे करीब होर पहाड़ी ये मार मुका दिते दो अईने जबर्दस थल्यां तो बाद पहाड़ी फोज विच अफरा तफरी मच गई कुझ जवाबी तीर चला रहे सन कुझ वापस मुड़ना चोंदे सम इस अफरा तफरी दुरान दोवा मोर्चयां तो सिखा ने तीरां दी वर्खा जारी रखी ते तेंसो पच्ची दे करीब होर गड़ी चाड़ दिते तद फतेशा जो मुख हमलावर राजा सी उसने पठाना दे दलनों अग्ये कीता यूँके ओ सिखा दे जंगी नितियां दा काफी पेद रख दे सम पठान अग्ये वदे ते दोवे तिरां जंगे मिदान विच आप डियां होन टकर तलवारा टाला ते नेड़े दे ते आरानाल हो रही सी चारे पासे ग्यागेच लड़ाई विच वड़े पदर ते खून कराबा हो रहा सी आज एस जंग दा मुख सेना पती गुरु जी ने अपनी पुआदे पुतर संगो शाजी नू थापया सी ते गुरु पाशा आप पिछली पंक्ती चो फोज दी अगवाई कर रहे सन पीर बुद्धु शादल दी डूटी दुश्मना नू मोर्चा पार करके उतले मदान विच जान तो रोकन दी सी जद गुरु पाशा ओस पासे गेडा मारन गए ता ओ पीर जी ते उनना दे मुर्शिदा नू एन्नी दिलेरी ना लड़दा वेक के बड़े खुश होए पीर बुद्धु शादल एन्नी बहादरी ना लड़ रहा सी के जंगे मदान दे जेडे इससे वीचे तेग चला रहे सन उद्रों दुश्मन दे पैर उखडन लग पे ते फिर होली होली सेख पूरे जंगे मदान वीची दुश्मन दे हावी हो गए तद राजा फदेशा ने पठाना नू वंगा रहा मोटी तिनखाद नाल लुट मार दे छूट दिती सी तो अनू और की गल टिले मठे जे तुरे फेर दे हो जे हार गे ता की जित रह जाओगी तो अड़ी के जेडे गुरु नू छटके तुसी पज्जे सी उने अनाडियां दी पीड लाके भी तो अनू पठकनी दे दिती एगल सुनके पठाना दा खून खोल लिया जेडा सब तो तगड़ा पठान योद्धा सी हयात खान उसने चारे पसे हाहा कार मचा दिती गुरु जी ते महंत किरपाल दास किरपाल दास ने किया के गुरु पाश्चा ए पठान साथा योद्यां दा बड़ा नुकसान कर रहा है जे आग्या दियों ता मैं जाके एदे नाल न जिठा गुरु जी ने मुस्कुरा के बुच्चिया महंत जी कोई शेस्तर है तवड़े कोल अगो महंत ने जवाब दिता गुरु पाश्चा जेत वड़ी मेर होवे ता जो मेरे हत्विच है मैं एदे नाल ही इस पठान नू सोदा ला देऊंगा आग्या लेके महंत ने को अड़ेनू अड़ी लाई ते पठान नू जावगा रहा महंत दी ललकार सुनके पठान एम उड़ेया जिवे पूछते पैर रखनल सब मुड़दा है उसने बाजदी तेजी नाल महंत दे तलवार दा वार कीता महंत दे हत्विच कुदका सी उसने टाल दी था कुदका ही अग्य कर देता कुदका लकड़ दे बने उस डंडे नू केंदे हन जो सादू हर समय अपने हत्विच रख दे हुन दे सन कुदके नलवज के वारता रुक्या ही नाल ही तलवार भी टोट गई महंत दे हावी हुन आई पठान नू हुन अपना अपा समालना उखा हो रहा सी हुन वारी महंत दी सी उसने दोवे रकाबा विच पैर्ट काके काठी तो उठके बिजली दी तेजी नाल कुदके दा एकको जोरदार वार पठान दे सर्विच कीता ते सर्विच चो लहुदी ता आरवगनी शुरू हो गई पठान चक्कर खा के कोड़े तो डग पया ते कुछ मिंटा विच ही अगली दुनिया दा वसी हो गया उनना समय विच जंगा जर्नेलां दे सिरा ते ही लडियां जन्दियां सन ते अपने सब्तो तगडे जर्नेल दी मोत नाल वैरी दल कबरा के पिछे अटन लग पया पर अपने साती हयात खान दी मोत तो बाद न्याकत खान पूरे रो विच आ गया हुन ओधी तलवार जंगे मदान विच अगवर आ रही सी ओस ने सिक फोजदा बड़ा नुकसान कीता ओधी रफ्तार ठलन वासते समने आये संगोशा जो आज दी जंग विच मुख से नापती सम ए दोवे किसे समय गुरू का रविच नाल नाल जंगिये ब्यासते कसरता कर दे सन संगोशा जी ने एस चंग विच बड़ी सूरमता इनल सिक फोजदी अगवाई कीती संगोशा जी ने आप फोजदी अगवाई अपने हत विच लई ते एक उच्ची थांते कोड़ा ठल के दुश्मन फोज ते अपने तीरांदा कैर विरोना शुरू कर दिता ओद्रों दुश्मन फोज विच हुन बस एकको सूरमा राजा हरीचंद बाकी रह गया सी जी दे दमते पूरी फोज जंगे में दानविश टिकी होई सी हरीचंद अपनी तिलवारनल सिखांदे आउ लोदा होया अग्ये वदर्या सी ते एस तरा लड़दा लड़दा हो शिर्गुर गोविन सिंग जी दे एनी नेड़े पोंच चुक्या सी कि हुन दोमा दे तीर एक दूसरे दा सीना पाड़ सकते सां हरीचंद रे गुरु जी वल पहला तीर छड़्या जो सिद्धा जाके ओणना दे कोडे नू वज्जया पुराने समय विच जान भुज के कोडे नू निशाना बनाया जान्दा सी क्योंके जे कोड़ स्वार डग जान्दा ता उस दा संबलना उका हो जान्दा सी पर गुरु पाश्या फेर भी संबल गए हरीचंद दा दूसरा तीर गुरु पाश्या दे कानन नू छूके निकल गया हलकी जई चोट भी लगी ते हरीचंद दा चलाया तीसरा तीर आके सिद्धा गुरु सहीब दी वक्खी विच वज्जया पर अकालपुर्ख जी दी मेर सद्का वज्जया उससे था ते जिते गुरु सहीब ने कमर कसा बनने होया सी एसलिए गुरु सहीब नू बस हलकी जी चुबल ही मैसूस होई जे तुसी पंजबे पाशा शिरगुरु हर गोबिन सहीब जीदिया जंगा वाला वीडियो देख्या होवे ता गुरु सहीब ने अपनी ये चारे जंगा मिच कदे दुश्मन ते पहला वारनी किता सी ते बिलकुल अपने दादा जी दी राते चल दिया गुरु गोबिन सेंग जीवी हरी चंदू तेन मुक्के देव चुके सन ते गुर्बानी वीच लिख्या होया है जब ये बान लागयो तब ये रोस जगयो सो होन निशाना दशमेश पीता जी ने लोना सी ते गुरु सेब्दा चलाया पहला तीरी हरी चंदे जाके एहुजी थांते वज्जया क्यों तडफदा होया जमीन ते जाड गया ते कोजी पलाविच मर्मुक गया ते हरी चंदी मौद दे नाल ही पहाडी फोज विच अफरा तफरी माच गयी कोई बेडीच कोई किसे लकड़ दे टोटे नाल ते कोई कोड़े आते चाड़के जिवें किसे दा तबे आया यमना पार करके पज़न लग पया सिख फोज पज़े जान दे ना पिच्चा करना चौंदी सी पर गुरु सेब ने मना कर देता सिख ने जंग जेत लई ते उच्छा विचा के जिकारे लाए ते खुशिया मनाईया इस तो बाद सब तो पहला शेहिदा दे सस्कार ते कफन दफन दी किर्या किती गई पीर बुद्धु शाजी दे चार पुत्रां विचों तेनेस चंग विच शेहिद हो गए साल एक बुत्तर शेहिद अलम शाजी बच गए जीने दी अठमी पीडी चों नईम हैदर साब जी हन जो अजकल लॉस एंजलिस यूएस से विच रहन दे हन एक देन दे अरामतों बाद पॉंटा साहब विखे दिवान लगे पोथी साहब दा पाठ होया ते शेहिदाली अंती मरदास किती गई ते एस तों बाद पीर बुद्धु शाजी ने गुरु साहब तो जान दिया गया मंगी जन्दे समय गुरु पाश्या तो पीर बुद्धु शाजी ने की बक्षीशा प्राप्त होया पीर जी ने एथे आके जंग विच गुरु साहब दी मदद ता कर देती पर सिदोरा जित्थों देव वे स्नीक संड ओ शेहर वी औरंग जेव दी हकूमत वे छी ओंदा सी ओमें टोपिक ही मेंनों चंगी तरह याद हम जेड़ा इतहास अपनू आम सुनननों नहीं मिलदा कारण एही हुंदा है कि उस बारे बाला कुछ लिखे ही नहीं गया हुंदा इसे लिए ही रिसर्च करनते ते इसे ता आसनू लबनते समा लग रहा है प्लीज थोड़ा जा वेट करेओ इन्हा दोना टोपिक्स ते वीडियो जरूर जरूर बनावागे ते साथे नवे चैनल टेक्निकल सरदार्नी नुवी तो अडिस्पोर्ट दी बहुत लोड है टेक्निकल सरदार्नी यूटिब चैनल लो जाके विजिट जरूर करेओ ते जे तो नो लगए कि इस चैनल ते चंगा कॉंटेंट देखनू मिल रहा है ते सस्क्राइब भी जरू कर लेओ ते जान तो पहला कमेंट बॉक्स विच वाईगुर जी लेखके अपनी हाधरी जरूर लवा देओ वाईगुर जी का खाल साव वाईगुर जी की फते